हेलो आईस राम राम आज मैं आपको एक वीडियो के क्लिप छोटी से दिखाना चाहता हूँ कि कैसे गेज भरते हैं और क्या-क्या लापरवाई करने के कारण आपका गेज पाइप भी फट सकता है जैसे आज मेरे हाथ हो गया है एक खासा जो आज आपको दिखा देता हूँ बहुत हो में वीडियो बना रहा है तो इसलिए आपको दिखा पाऊंगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सेर करना और पूरा देखना आप घर पे कभी गेज भरते हो तो इसी लापरवाई कभी ना करें गल्ती से भी ठीक है गाइस अब आपको आगे बता दूंगा कित्ती डली है कित्ती नहीं एक टंकी डली हुई है उसमें पहले से अब हुआ है और ये ये अपना जो पंप है जो विपसे चलनी लगी एए इसमें फिल्टर होके जाता है जो भी गेस में कचरा रहता है सब यहां पर फिल्टर हो जाता है अब यहांं character कहलते हैं यहां पर देखना फिल्टर हुआ तेंकी नली को वेवस्तित लगाना आप इदर को आप आप देखो इदर आके यह जारी है घेज कितनी तरी से जारी है कि गरम करने से यह फाइदा है कि थोड़े आदर गंटे अपने पांदस मिट तक तो यह बैसे ही चले जाएगा अब बड़ा नुक्सान हो गया है लापर भाई के नतीजे से कि इसी हो गया उनुक्सान वारी कि नली फट गई है अब यह टंकी नहीं डलेगे हमसे कि अब अब इसलापर भाई यह रह गई है कि पंप को चलाते रहना था हमें और हमने उस को मतलब इसे छोड़ दिया है बिना पंचलाए क्योंकि एक टंकी तो पहले से भरी हुई थी उसमें तो प्रेसर बना जैसे प्रेसर बना तो वह प्रेसर नली पर जोर पड़ा जोर पड़के और नली फट गई है इसलिए क्या थोड़ा शीको और शीकाओ ठीक है गाइस